घरेलू नुस्खे जो रखेंगे सामान्य रोगों से दूर, समय निकाल कर ज़रूर सुने। गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी डालकर उबाल कर पीने से कब्ज दूर हो जाती है। हिचकी आने पर सूखे नींबू को जलाकर शहद के साथ चाटें। खांसी होने पर अदरक का रस शहद में बराबर मात्रा में मिलाकर सुबह शाम दो तीन बार लें। राई का चूर्ण जोड़ों पर मलने से गठिया रोगी का दर्द भी कम हो सकता है। अदरक का रस शहद में मिलाकर दांत पर लगाने से दर्द दूर हो जाता है। पीपल के पत्तों का रस शहद के साथ सुबह शाम लेने से जुकाम जुकाम दूर होता है। जल जाने पर घाव पर कच्चा आलू पीस कर लगाएँ, आराम होगा। पेट दर्द होने पर अजवाइन के साथ थोड़ा मीठा सोडा लेने से आराम होगा। मुहासे होने पर रात को सोते समय काली मिर्च पीस कर लगाएँ। हफ़्ते में एक या दो बार बालों को दही या छाछ से धोने से बालों के साथ साथ जड़ को भी मजबूती मिलेगी। नीम की कोमल पत्तियाँ पीस कर फेंटने से उसमें झाग बढ़ेंगे। इसे शरीर पर लगाने से जलन की समस्या दूर होगी। यदि मोच आई हो तो नारियल की गिरी को महीन पीसकर चौथाई भाग में हल्दी का चूर्ण मिलाएँ। पोटली बनाकर आग पर गर्म कर मोच पर इससे सिकाई करें। रात को सोते समय इस पोटली को हल्का गर्म कर के बांधें।